Hello everyone, I am your educator Irshad Ali and welcome back Irshad Ali motivation and education channel. आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं साइक्लोइड स्केल्स के बारे में। बेसिकली ये जो वीडियो है, इससे पहले हमने बात की थी, इसका एक लेक्चर बन चुका है जिसका नाम था एंडोस्केलेटन ऑफ वर्टिब्रेट्स, जिसमें हमने बताया था आप लोगों को कि हमें वर्टिब्रेट्स में क्या-क्या पढ़ना है, राइट। एंडोस्केलेटन क्या-क्या होते हैं, जैसे हमने बताया था आपको लास्ट वीडियो में, स्केल्स होता है, हेयर्स हैं, फेदर्स हैं। तो हमने स्टार्ट कर दिया था स्केल्स का, और हमने सबसे पहले जिस वर्टिब्रेट में स्केल पाया जाता है उसके बारे में पढ़ना स्टार्ट किया। और सबसे पहला जो क्रम था वो था Fishes का, और हमने Fishes में बेसिकली स्केल्स को पढ़ना शुरू कर दिया था, राइट। और हमने इसके टू टाइप्स पढ़ चुके थे, और आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं तीसरा टाइप इसका, जिसका नाम था साइक्लोइड स्केल, राइट। और इससे जो पहले जो हमने पढ़ा था वो प्लेकोइड स्केल्स था, राइट। तो इस वीडियो में जो भी स्टूडेंट जुड़ रहे हैं, जो भी स्टूडेंट्स वीडियो को देख रहे हैं, तो उनसे एक रिक्वेस्ट है कि लास्ट वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, राइट। अगर आप उस वीडियो को नहीं देखेंगे तो ये वीडियो समझ में नहीं आएगा, राइट। तो शुरू करते हैं, राइट। तो साइक्लोइड स्केल होता क्या है? जब भी हम बात करते हैं साइक्लोइड स्केल के बारे में, राइट, तो हमें पता होना चाहिए कुछ चीज़ें कि होता क्या है। सबसे पहले यह स्केल्स सेंट्रल पार्ट में मोटे यानी कि थिक तथा किनारे पर पतले होते हैं। इसका मतलब क्या है, ये जो साइक्लोइड स्केल होता है वो सेंट्रल में यानी कि बीच में वो थिक होता है, मोटा होता है, बट किनारे पे क्या होता है, पतला होता है, थिन होता है, राइट। इन स्केल्स के नीचे सिंगल लेयर कनेक्टिव टिश्यूज पाया जाता है, राइट। किस सेल के बारे में बात कर रहे हैं हम, साइक्लोइड स्केल के बारे में बात कर रहे हैं। और इस स्केल के नीचे क्या होगा, सिंगल लेयर का एक कनेक्टिव टिश्यू मिलता है हमें, राइट। स्केल्स के ऊपर आइसोपेंडिन पाया जाता है, जो ऊपरी सरफेस पर पाए जाने वाले डेंटाइन का निर्माण करता है, राइट। हमने क्या कहा, स्केल्स के ऊपर क्या पाया जाता है, आइसोपेंडिन पाया जाता है, जो ऊपरी सरफेस पर पाए जाने वाले डेंटाइन का फॉर्मेशन करता है, निर्माण करता है, राइट। इन स्केल्स के ऊपर, अब यहाँ पे ध्यान देना है आपको, इन स्केल्स के ऊपर बात की जा रही है, ठीक है। क्या पाया जाता है, संकेंद्रिक वृद्धि रेखाएं, जिसे हम कहते हैं कॉन्सेंट्रिक ग्रोथ लाइंस। यहाँ पर इसका इंग्लिश नाम याद करना ज़्यादा बेहतर है क्योंकि इजी है, राइट। तो इन स्केल्स के ऊपर कॉन्सेंट्रिक ग्रोथ लाइंस पाई जाती हैं जिससे Fishes की उम्र यानी कि एज पता चलता है, एज प्रदर्शित होती है। उसे हम देखकर बता सकते हैं कि Fishes की एज कितनी है, राइट। नेक्स्ट, अब प्रत्येक, अ, स्केल्स एक दूसरे को ओवरलैप करता हुआ डर्मिस में धंसा रहता है, राइट। हमें पता है एपिडर्मिस और डर्मिस दो पार्ट्स हैं, राइट। एपिडर्मिस बाहर की ओर है, डर्मिस अंदर की ओर है, राइट। तो यहाँ पे जो भी एक एक स्केल जो रहेगा, राइट, प्रत्येक स्केल का मतलब एक एक स्केल वो एक दूसरे को ओवरलैप करता हुआ डर्मिस में धंसा रहता है अंदर की ओर, राइट। जैसे कि हमारी बॉडी में ब्लड वेसल्स पाई जाती हैं डर्मिस वाले पार्ट में, वैसे ही सेम यहाँ पर भी है। डर्मिस में क्या होता है, ओवरलैप करते हुए धंसा रहता है, राइट। नेक्स्ट, इसी में आगे हम आते हैं, इसका डायग्राम अगर हम देखें तो आपको यहाँ पे नज़र आएगा डायग्राम, जहाँ पे ये वाला जो पोर्शन है, ये पोर्शन आपका पोस्टीरियर फील्ड का है, राइट। ये है हमारा इंटीरियर फील्ड, वेंट्रल साइड है ये हमारा, राइट, और ये डॉर्सल साइड है, डॉर्सल साइड। यहाँ पर भी इंटीरियर फील्ड नज़र आ रहा है आपको, यहाँ पर भी पोस्टीरियर फील्ड नज़र आ रहा है, यहाँ पर लेटरल फील्ड नज़र आ रहा है और यहाँ पर भी लेटरल फील्ड नज़र आ रहा है, राइट राइट। तो ये साइक्लोइड स्केल का डायग्राम नज़र आ रहा है आपको, राइट। ये हमारा वेंट्रल साइड लिया गया है, राइट, और ये वाला जो पार्ट है हमारा, ये कौन सा डॉर्सल साइड का है, राइट। यहाँ पे आपको नजर आएगा फर्स्ट, फर्स्ट सर्कुली, यहाँ पर सेकेंड रेडी नजर आएगा, राइट। प्राइमरी रेडी है, फोकस है यहाँ पे, ट्यूबरकल है, फिर टीनी है हमारा, ये पोस्टीरियर एंड आता है। तो इस प्रकार से ये सारा हमारा डायग्राम नज़र आता है, राइट। इस डायग्राम को आपको बना लेना है, राइट, और फिगर नाम लिख देना है साइक्लोइड स्केल का, इस तरीके का दिखता है। और अगर हम देखें ओवरलैप, ओवरलैप किस तरीके से करता हमने बात की थी, तो ये आपको नज़र आएगा यहाँ पे, ये जो पोर्शन है ये पोर्शन डर्मिस वाला पोर्शन है, राइट। कौन सा पोर्शन है? डर्मिस का पोर्शन है। और आप देखेंगे यहाँ पे एक के ऊपर एक ये जो स्केल्स हैं क्या हैं, ओवरलैप करते हुए डर्मिस वाले पार्ट के अंदर घुसे हुए हैं, धसे हुए हैं, राइट। समझ में आ रहा है? आगे चलते हैं, जो भी डाउट हो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो इस प्रकार से हमारा थर्ड वाला कंप्लीट होता है साइक्लोइड स्केल, राइट। अब हम देखेंगे गैनोइड स्केल क्या होते हैं। तो गैनोइड स्केल्स इस प्रकार के स्केल्स हैं जो प्रिमिटिव Fishes में पाई जाती हैं, राइट। प्रिमिटिव का मतलब है जो प्राचीन Fishes होती हैं उनके अंदर, राइट, उनमें पाई जाती हैं। नेक्स्ट, इनके बेसल लेयर पर आइसोपेडिन, राइट, और इसके ऊपर रिड्यूस कॉस्माइन लेवल होता है, राइट।
इनके बेसल लेयर पे क्या होता है, आइसोपेडिन, और इसके ऊपर क्या होता है, एक रिड्यूस कॉस्मिन का ले, लेवल पाया जाता है, या लेयर कह सकते हैं, राइट। कॉस्मिन का लेयर कर लीजिएगा, ये लेवल नहीं होगा, लेयर होगा यहाँ पे, राइट। तो ये यहाँ पे ये क्या होगा, लेयर हो जाएगा, लेयर पाया जाता है। नेक्स्ट, सबसे ऊपर एक ट्रांसकुलेंट मटेरियल गेनाइन होता है, इसलिए इसका नाम गेनोइड स्केल है, क्योंकि यहाँ पे गेनाइन पाया जाता है सबसे ऊपर, राइट। नेक्स्ट, कॉस्मोइन लेवल के अकॉर्डिंग गेनोइड स्केल जो होते हैं वो टू टाइप्स के होते हैं। नंबर वन हमारा है लेपिडोस्टियोइड गेनोइड स्केल, राइट। इसमें क्या होता है, इन स्केल्स में कॉस्मोइन एब्सेंट होता है। यह स्केल जो होते हैं परस्पर एक दूसरे से क्या होते हैं, सटे हुए होते हैं, राइट। नेक्स्ट आता है हमारा दूसरा टाइप जो है, इसका नाम है paleoniscoid, right, ganoid scales, paleoniscoid ganoid scales, right. क्या होता है ये, यह केवल पॉलिप्टेरस में पाए जाते हैं, राइट। ये पॉलिप्टेरस है कि अभी हम देखेंगे तो पॉलिप्टेरस में पाए जाते हैं, इनमें कॉस्मोइन लेयर जो होता है वो एब्सेंट होता है, राइट। तो फर्स्ट वाले में क्या आता है, यहाँ पे हमारे पास कॉस्मोइन लेयर एब्सेंट है, राइट। यहाँ पर भी क्या है, कॉस्मोइन लेयर एब्सेंट है, और यहाँ पर भी क्या है, कॉस्मोइन लेयर एब्सेंट है, राइट। तो जो टू टाइप्स इसके हैं वहाँ पे कॉस्मोइन लेयर ही एब्सेंट है, राइट। नेक्स्ट, हमने बताया आपको पॉलिप्टेरस में पाया जाता है, तो पॉलिप्टेरस होते क्या हैं? Polypterus is a genus of fresh water fish in the bichir family, right. तो पॉलिप्टेरस है क्या? पॉलिप्टेरस एक जीनस है फ्रेश वाटर Fishes का, जो कि मीठे जल के पानी में पाए जाते हैं और ये बिचिर फैमिली से बिलोंग करते हैं, right. Next, the type species in the Nile bichir, जिसका स्पीसीज नेम आपको नजर आएगा यहाँ पे P bichir. Fish in the, uh, fish in this genus live in various areas in Africa, right. ये एक स्पीसीज है किसका, नील बिचिर का टाइप होता है स्पीसीज का, और मोस्टली जो इसके Fishes नज़र आते हैं हमें, इस जीनस वाले Fishes, इस जीन्स के Fishes, वो हमें अफ्रीका के पार्ट्स में, वेरियस पार्ट्स में नज़र आते हैं, राइट। Then next, यहाँ पे आपको डायग्राम नज़र आएगा, राइट। डायग्राम किसका, द बिचिर। ये जो फिश है ये बिचिर फैमिली से एक फिश हमने ली है जिसका नाम है द बिचिर। एंड यहाँ पे सेकंड फिश नज़र आएगी आपको जिसका नाम है पॉलिप्टेरस डेल्जी, राइट। आप डायग्राम भी बना सकते हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पे आता है हमारा cycloid scale and ganoid scale, right. दोनों में चीज़ें बताई गई हैं कि दोनों में डिफरेंस किस तरीके से है, राइट। यहाँ पे आपको नज़र आएगा सेकेंड विंटर जोन, राइट, ये वाला जो पार्ट है, एंड फर्स्ट विंटर जोन ये वाला पार्ट है हमारा नज़र आ रहा जो, राइट। उसके बाद यहाँ पे आपको नज़र आएगा स्पेवनिंग मार्क, ये जो निकला हुआ है यहाँ पे ये वाला पार्ट, राइट। और ये आपको नज़र आएगा इसका बेसल बॉडी है यहाँ पे, और ये जो पूरा हमारा फिगर है गैनोइड स्केल का है। तो हमें इसी डायग्राम को बनाना है, और आप साइक्लोइड वाले स्केल में ये डायग्राम देखे होंगे, लास्ट वीडियो में मिल जाएगा आपको, वहाँ से बना सकते हैं, राइट। तो डायग्राम इस तरीके से आपको बना लेना है, राइट। नेक्स्ट आगे चलते हैं। तो यहाँ पे हमारे कंप्लीट हो जाता है फोर्थ, जिसका नाम था गैनोइड स्केल। अभी स्टार्ट होगा हमारा कॉस्मॉइड स्केल, जिसका नाम है फिफ्थ नंबर, और ये लास्ट टाइप है हमारा कॉस्मॉइड स्केल Fishes के स्केल्स का। इसके अलावा कुछ और भी टाइप्स हैं जो कि कुछ ही Fishes में पाए जाती हैं, उसके लिए हम सेपरेट वीडियो बना करके पढ़ेंगे, बट अभी जो है इंपॉर्टेंट चीज़ें उसे हम देखते हैं, राइट। तो कॉस्मॉइड स्केल जो होता है, ये जो कॉस्मॉइड स्केल है ये भी प्रिमिटिव स्पीशीज जैसे कि क्या नाम है, लेटोमेरिया एटसेट्रा में पाए जाते हैं, राइट। नेक्स्ट यहाँ पे होता क्या है, इनके, अ, स्केल्स में, राइट, चार लेयर पाए जाते हैं। अभी तक हमने जितना ही पढ़ा तो हमने ये नहीं पढ़ा कि किसी में चार लेयर है, किसी में दो था, किसी में एक था, किसी में तीन था, बट स्पेशली यहाँ पे मेंशन किया गया है कि इन स्केल्स में चार लेयर पाए जाते हैं, राइट। उसके बाद सबसे जो निचला लेयर होता है, राइट, उस निचले लेयर पर आइसोपेडिन, राइट, या डेंटाइन और इसके ऊपर स्पॉन्जी बोन्स पाई जाती हैं, राइट। और इसी स्पॉन्जी बोन्स में वेसल्स पाई जाती हैं और इसकी कैविटी में ऑन्टोब्लास्ट सेल्स पाई जाती हैं, राइट। तो सबसे निचला जो लेयर था वहाँ पे आइसोपेडिन है या डेंटाइन भी उसको हम कह सकते हैं, एंड ऊपर उसके क्या होता है, स्पॉन्जी बोन्स पाई जाती हैं, एंड उसके बाद उस वहीं पर वेसल्स पाई जाती हैं, एंड कैविटी में ऑन्टोब्लास्ट सेल्स पाई जाती हैं, राइट। नेक्स्ट तीसरा जो लेयर होता है वहाँ पे क्या होता है, हमारा कॉस्माइन जो है वो प्रेजेंट है, राइट। ये रहा हमारा कॉस्माइन। एंड सबसे बाहरी जो लेयर है हमारा वहाँ पे कठोर एनिमल का बना होता है, राइट। तो जो सबसे बाहरी लेयर है वो एकदम हार्ड है और वो किसका बना हुआ है, एनिमल का बना हुआ है, राइट। एंड जो हमारा तीसरा लेयर है वो कॉस्माइन क्या है, राइट। तो ये है हमारा कॉस्मॉइड स्केल के कुछ फीचर्स। यहाँ पे आपको नजर आएगा कॉस्मॉइड स्केल का डायग्राम। नंबर ए जो है वो कॉस्मॉइड स्केल को शो किया गया है, एंड नंबर जो बी आपको नजर आ रहा है वो टी एस है कॉस्मॉइड स्केल का, राइट। तो यहाँ पे नजर आएगा आपको वैस्कुलर कैविटी, ये जो गुहा नज़र आ रही है, जो गड्ढा नज़र आ रहा है, कैविटी हम गुहा को कहते हैं, तो वैस्कुलर कैविटी है। एंड विट्रोडेंटाइन है, अभी हम पढ़ेंगे विट्रोडेंटाइन क्या होता है, राइट, कैसे मेक होता है, कैसे बनता है। एंड टी एस में आपको नजर आएगा सबसे ऊपर वेंट्रोडेंटाइन, उसके बाद कॉस्मोइन का लेयर यहाँ से लेके यहाँ तक का लेयर जो कॉस्मोइन का है, एंड आइसोपिडिन का लेयर सबसे लास्ट वाला बेसल लेयर जो है यहाँ पे नजर आ रहा है आपको, right. Next, development of placoid scales. Placoid scale का एग्जाम में डेवलपमेंट पूछा जाता है जो कि इंपॉर्टेंट है, राइट। तो कोशिकाओं का एक समूह डर्मिस में एकत्रित होकर एक dermis papilla, right, dermis papilla का क्या करता है, फॉर्मेशन करता है, निर्माण करता है, राइट। देन नेक्स्ट, इन कोशिकाओं को ऑन्टोब्लास्ट कोशिकाएं कहते हैं या ऑन्टोब्लास्ट कहते हैं। यह एक बेसल प्लेट और स्पाइन की शेप ले लेता है। शूल को हम इंग्लिश में स्पाइन कहते हैं। तो ये क्या करता है, स्पाइन की सेल, ये स्पाइन की शेप ले लेता है, आकृति ले लेता है। देन नेक्स्ट, ऑन्टोब्लास्ट सब तरफ डेंटाइन का सिक्रेशन करते हुए प्लेट एंड स्पाइन बना देता है। तो ये जो ऑन्टोब्लास्ट हमने देखा, राइट, ये जो ऑन्टोब्लास्ट हमने सुना, ये पढ़ा, ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये करता क्या है, डेंटाइन का सिक्रेशन करता है, जिसके जरिए क्या हो जाता है, स्पाइन बन जाता है, राइट। देन नेक्स्ट, इसके बाद आधारीय प्लेट जो होता है, यानी कि बेसल प्लेट जिसे हम कहते हैं, तो बेसल प्लेट का डेंटाइन जो होता है वो कैल्सिफाइड हो जाता है, यानी कि घट जाता है, राइट। देन नेक्स्ट, अभी तक क्या हुआ है, कैल्सिफाइड हो चुका है कौन, डेंटाइन घट चुका है। अब क्या होगा, जो डर्मिस पेपिला है, तो डर्मिस पेपिला के संपर्क से बना हुआ एपिडर्मिस जो होगा वो मेल्फिगी परत को enamel organ, so dermis papilla के संपर्क से बनी हुई एपिडर्मिस की मेल्फिगी परत को हम इनेमल के ऑर्गेन कहते हैं, राइट, इनेमल ऑर्गेन नाम है उसका। नेक्स्ट, ये जो इनेमल बना हुआ है हमारा, राइट, इसी इनेमल ऑर्गेन के स्पाइन जो होते हैं वो डेंटाइन के ऊपर विट्रोडेंटाइन बनाते हैं, राइट। अभी हमने डायग्राम देखा था विट्रोडेंटाइन का, राइट।
ये वाला जो डायग्राम था हमारा विट्रोडेंटाइन का, राइट, यहाँ पे आपको नजर आ रहा है। तो यही विट्रोडेंटाइन जो है आगे हमें दिखाई दिया था, राइट। तो आगे हम चलते हैं जहाँ से हमने छोड़ा था। तो यहाँ पे आपको नजर आएगा विट्रोडेंटाइन, राइट। तो हमारा यहाँ पे क्या हुआ है, विट्रोडेंटाइन जो है वो बन चुका है, राइट। देन नेक्स्ट अगर हम देखें, डर्मिस पेपिला स्केल्स की पप कैविटी के अंदर पप बना देता है। अभी ध्यान से इस लाइन को सुनना है आपको कि डर्मिस पेपिला क्या कर रहा है, स्केल्स की पप कैविटी के अंदर ही पप बना देता है, राइट, एक गुहा बना देता है, राइट। तो डर्मिस पेपिला क्या करता है, स्केल्स के पप कैविटी के अंदर एक पप बना देता है, राइट। ऊपर बनी एपिडर्मिस अब हट जाएगी, जाहिर सी बात हटनी चाहिए जबकि पप बन चुका है तो, और स्पाइंस क्या होंगे, बाहर निकल जाएंगे, राइट। स्पाइंस क्या होंगे हमारे, बाहर निकल जाएंगे। तो यहाँ पे हमारा ये जो इसका डेवलपमेंट था ये पूरी तरह से क्या होता है, स्पाइंस बाहर आ जाने के बाद कंप्लीट हो जाता है, राइट। क्योंकि हमने, अ, क्योंकि हमें पता है किसी भी फिश में, अ, जिसके अंदर स्केल्स पाए जा रहे हैं, अगर वहाँ के उसके स्केल्स अगर वो डेवलप हो गए, स्पाइंस बाहर आ गए, तो उसका डेवलपमेंट पूरा हो जाता है, राइट। तो यहाँ पे आपको नज़र आएगा इसका डायग्राम, राइट। यहाँ पे जो डायग्राम आपको नज़र आ रहा है, तो ये जो पहला आपको नज़र आ रहा है, राइट, ये वाला डायग्राम जो हमारा, तो यहाँ पे आपको लेयर्स नज़र आएंगे, स्ट्रेटम स्पॉन्जिएसम का, स्ट्रेटम बेसल का, राइट, स्ट्रेटम लेक्सम का एंड स्ट्रेटम कॉम्पिटम का। तो ये चार लेयर आपके नज़र आ गए, राइट, ये चार लेयर हमारे हो गए हैं, राइट। उसके बाद ये फर्स्ट लेयर और डेवलपमेंट का ये फर्स्ट स्टेज था, ये वाला पार्ट जो था हमारा। उसके बाद सेकंड स्टेज यहाँ पे आपको नज़र आएगा, यहाँ पे आपको नज़र आएगा ये वाला पार्ट जो इनेमल आ चुका है अभी, राइट। इनेमल के बाद डेंटाइन नज़र आएगा आपको, और इसका शेप जो है वो चेंज होता जा रहा है, राइट। इसका शेप क्या है वो चेंज होता जा रहा है, राइट। एंड थर्ड स्टेज में आप देखेंगे क्या होगा, पूरी तरह से आपको नज़र आएगा एनिमल जो है वो बाहर आ चुका है स्पाइंस के फॉर्म में, राइट। ये वाला जो पार्ट है, डेंटाइन आपको यहाँ पे नज़र आएगा, राइट। उसके बाद एक पप कैविटी नज़र आएगी यहाँ पे आपको, राइट। ये जो पप कैविटी यहाँ पे नज़र आ रही थी वो पप कैविटी आप ऊपर देखेंगे, ये वाले ऊपर वाले में पप कैविटी यहाँ पे जो नज़र आ रही है उसका शेप देखिए, और यहाँ पे पप कैविटी जो उसका शेप देखिए, दोनों में डिफरेंस आ चुका है अभी, राइट। एंड बेसल प्लेट आपको नज़र आएगा लास्ट में, वो पूरी तरह से आ चुका है, स्पाइंस बाहर निकल चुके हैं, एपिडर्मिस जा चुका है, राइट। तो ये हमारा जो होता है डेवलपमेंट होता है। और यहाँ पे हमारे पास प्लेकॉइड स्केल्स का ही क्या है डायग्राम है, इस तरीके से नज़र आते हैं वो। और एक अगर हम हैंड में उसे पिक करें तो इस तरीके से नज़र आएगा, ये हमारे पास प्रेजेंट है, राइट।
तो ये हैंड में अगर हम पिक करें तो यहाँ पे आपको नजर आएगा, राइट। इस प्रकार से डेवलपमेंट कंप्लीट होता है प्लेकॉइड स्केल का। तो डायग्राम आपको अच्छे से बना लेना है यहाँ से, राइट। Then next चलते हैं। ये जो लेक्चर है, राइट, यहाँ पे कंप्लीट होता है हमारा। तो जो भी आपको यहाँ से डाउट्स निकलेंगे कमेंट करके पूछ लेना है। अगर कोई भी डाउट नहीं है, राइट, तो आपको इसे नोट्स के फॉर्म में कॉपी में लिख लेना है, राइट। इसका जो, अ, पीपीटी है वो हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में अपलोड हो जाएगा, टेलीग्राम में अपलोड हो जाएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक भी हम डाल देंगे, आप अगर ज्वाइन नहीं है अभी तक तो ज्वाइन हो जाइएगा, क्योंकि टेलीग्राम या व्हाट्सएप ग्रुप में हम क्या करते हैं, हम अपने वीडियो लेक्चर शेयर करते हैं कि आपको पता चल जाए कि हमारे वीडियोस आ चुके हैं। एंड हमारे पास जो नोट्स होती है पीडीएफ फॉर्म में, इंग्लिश में या हिंदी में जैसा भी रहता है, क्वेश्चन पेपर होते हैं, इंपॉर्टेंट कुछ अपडेट है, हम बताते रहते हैं WhatsApp group and Telegram channel में, एंड डिस्कशन भी करते रहते हैं कहीं कभी कभी, राइट। अगर आप लोगों ने अभी तक वीडियो को देखा है तो thank you so much for watching. Channel को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, लाइक करिए, राइट, एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिए। जो टॉपिक समझ में नहीं आता आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं, हम सेपरेट वीडियो बना देंगे, राइट। तो गाइस यहाँ तक तो हमने पढ़ लिया कि स्केल्स Fishes में कैसे थे, अभी कुछ टाइप्स बचे हुए हैं और, राइट, वो टाइप एग्जाम में आ सकते हैं और नहीं भी आ सकते हैं, बट हमें एज द नॉलेज हमें पता होना चाहिए कि वो दो टाइप हैं कौन से। कुछ फिश ऐसे भी पाई जाती हैं जिनकी बॉडी में स्केल्स ही नहीं पाए जाते। अब आप कहेंगे ऐसा कौन सा फिश होता है जिसकी बॉडी में स्केल नहीं है, राइट। ऐसे भी Fishes मौजूद हैं जिनकी बॉडी में स्केल्स नहीं पाई जाती हैं, तो हमें उनके बारे में पढ़ना है, राइट, कि उनकी बॉडी में फिर कैसा स्ट्रक्चर होता है, वो कैसे सर्वाइव करती हैं, राइट। तो नेक्स्ट वीडियो में हम ट्राई करेंगे कि हम उसके बारे में बता दें आपको, एंड एक प्री कैप दे देंगे आपको कि हमने जो भी टाइप्स पढ़ी थी दो वीडियोस में, वो टाइप्स क्या था, शॉर्ट नोट्स के फॉर्म में बिल्कुल इमेज के थ्रू समझा दिया जाएगा आपको, राइट। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।